Bollywood superstar Ajay Devgan, Jyotika और आर माधवन स्टारर निर्देशक विकास बहल की horror thriller drama movie Shaitaan आज रिलीज हो चुकी है। इसके साथ ही कयास लगने लगे हैं कि ये मूवी पहले दिन box office पर धमाका करने वाली है। फिल्म स्टार ajay devgan और ज्योतिका स्टारर इस फिल्म को रिलीज के बाद पहले दिन दर्शकों से जबरदस्त रिस्पांस मिला है। ajay devgan की मूवी को मॉर्निंग शोज में अच्छी ऑक्यूपेंसी मिली है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मॉर्निंग शो में सुपरस्टार ajay devgan की फिल्म को देखने करीब 15 से 20 फीसदी दर्शक देखने पहुंचे हैं, जबकि सामने आई लेटेस्ट रिपोर्ट्स की माने तो शाम को इस फिल्म ने 25 से 30 फीसदी की ऑक्यूपेंसी दर हासिल की। इस फिल्म को दर्शकों से पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है, जिसकी वजह से चर्चा है कि ये मूवी पहले दिन अच्छी ओपनिंग लेगी। एंटरटेनमेंट न्यूज की दुनिया में सामने आई फिल्म शैतान की ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट और ट्रेड पंडितों के दावों के मुताबिक ये मूवी पहले दिन आराम से 10 करोड़ रुपए की ओपनिंग हासिल कर लेगी। ऑर्मेक्स मीडिया रेटिंग एजेंसी की लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक फिल्म पहले दिन 10.08 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेने वाली है, जबकि कई ट्रेड एक्सपर्ट्स का दावा है कि फिल्म 8 से 10 करोड़ रुपए की रेंज में ओपनिंग लेगी, जिसके बाद ये साल 2024 की दूसरी टॉप ओपनर मूवी बनने की कोशिश में है। बता दें कि साल 2024 को अभी तक सिर्फ एक बड़ी हिट मूवी मिली है। सुपरस्टार ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण स्टारर निर्देशक सिद्धार्थ आनंद की मूवी ने पहले दिन सिनेमाघरों से 24 करोड़ रुपए कमाए थे। इसके बाद तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया ने पहले दिन सिनेमाघरों से 7 करोड़ रुपए कमाए थे, जबकि तीसरे नंबर पर मूवी आर्टिकल 370 फीट है। इस मूवी ने पहले दिन ही सिनेमाघरों से 6 करोड़ रुपए कमाए थे। अब कयास है कि सुपरस्टार ajay devgan की मूवी शैतान इन दोनों फिल्मों को पीछे करते हुए आराम से पहले दिन 10 करोड़ रुपए की कमाई कर लेगी। तो क्या आप ajay devgan स्टारर इस फिल्म को लेकर एक्साइटेड हैं? अपनी राय हमें कमेंट कर बता सकते हैं। दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।